संगठन वाले चैप्टर की REVISION शुरू करते हैं। क्या क्या टॉपिक्स हैं जो हम इसमें कवर अप करेंगे? संगठन का अर्थ, विशेषताएं, संगठन का महत्व, संगठन प्रक्रिया, संगठन ढांचा जो कि दो तरह का होता है, कार्यात्मक और प्रभागीय। फिर अधिकार अंतरण का क्या अर्थ होता है, विकेंद्रीकरण का क्या अर्थ होता है, अधिकार अंतरण की विशेषताएं और महत्व और विकेंद्रीकरण की विशेषताएं और महत्व और अधिकार अंतरण और विकेंद्रीकरण में अंतर। एक एक टॉपिक का REVISION शुरू करते हैं। सबसे पहले संगठन का अर्थ और उसकी विशेषताएं डिस्कस करते हैं। सबसे पहले संगठन की जो परिभाषा हमें याद करनी है, क्या है? संगठन एक ऐसी प्रक्रिया है। क्या है संगठन? एक ऐसी प्रक्रिया। हमेशा इसको हम प्रक्रिया के रूप में इसकी परिभाषा याद रखेंगे। तो संगठन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उपक्रम, उपक्रम का मतलब संगठन, कोई भी काइंड ऑफ ORGANISATION, उपक्रम के कार्यों को सबसे पहले परिभाषित किया जाता है, क्या-क्या काम किए जाएंगे, एवं वर्गीकृत किया जाता है, उनको अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है और उन्हें विभिन्न व्यक्तियों को सौंपकर उनके अधिकार संबंधों को निश्चित किया जाता है। तो क्या-क्या काम किए, परिभाषा बहुत इंपॉर्टेंट है, बार-बार मैं ये रिपीट करती हूँ। बच्चे बोलते हैं कौन सी परिभाषा याद करनी है, ये वाली परिभाषा आपको ज़रूर याद करनी है, इसके अलावा जो मर्जी परिभाषा आप याद करो। तो क्या है, संगठन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उपक्रम के कार्यों को सबसे पहले परिभाषित करते हैं, एक लाइन में लगाया, फिर उनको वर्गीकृत किया, अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया, और फिर खाली कैटेगरीज में डिवाइड नहीं करना, विभिन्न व्यक्तियों को सौंपकर उनके अधिकार संबंधों को निश्चित किया जाता है। याद कर लिए परिभाषा। फॉर एग्जाम्पल, कोई हमने लाइब्रेरी क्लीन करनी है तो लाइब्रेरी क्लीन करने के लिए हमने कहा हमें क्या-क्या काम करने हैं, कौन-कौन सी अलमीराज हैं जिनको क्लीन करना है, कौन-कौन सी अलमीराज हैं जिनकी बुक्स को एक लाइन में लगाना है, और फिर उसके बाद में हर एक अलग-अलग स्टूडेंट्स को या अलग-अलग अगर हमने किसी को अपॉइंट किया हुआ है या हमने स्टूडेंट्स को ये काम सौंपा है तो अलग-अलग स्टूडेंट्स को हमने बताया कि किसको कौन सी अलमारी क्लीन करनी है या प्रॉपरली अरेंज करनी है। तो सबसे पहले क्या-क्या करना है, फिर वो किस किस कैटेगरी में आते हैं वो काम, उनको अरेंज करना, साफ़ करना, अलमारी क्लीन करना, फिर अरेंज करने का काम कौन करेगा, साफ़ करने का काम कौन करेगा, अलमारी क्लीन करने का काम कौन करेगा, और अधिकार संबंधों को निश्चित करना कि किस किस को अथॉरिटी दी गई है इस काम की देखरेख करने की। ओके, परिभाषा क्लियर है। विशेषताओं की तरफ चलते हैं। अगर हम विशेषताओं की बात करें तो संगठन एक प्रक्रिया है, इसमें कार्यों को विभाजित किया जाता है, वर्गीकृत किया जा, पहले परिभाषित किया जाता है, वर्गीकृत किया जाता है, लोगों को सौंपा जाता है। इसलिए बेटर होगा कि हम संगठन प्रक्रिया के रूप में ही इसको पढ़ लें, क्योंकि यही हमारे सिलेबस का मेन कंटेंट है। बहुत बार क्वेश्चन भी आता है। देखिए बेटे, संगठन प्रक्रिया में चार चरण हैं। कितने चरण हैं संगठन प्रक्रिया में? चार। कौन कौन से? नंबर वन, हमने कहा सबसे पहले कार्यों को पहचाना जाता है। तो संगठन प्रक्रिया का पहला कार्य है कार्य की पहचान तथा विभाजन। याद कर लीजिए क्या है, कार्य की पहचान तथा विभाजन। कार्य की पहचान करने का मतलब है कि हमें क्या-क्या कार्य करना है, और विभाजन का मतलब काम को ऐसे बांटें कि कार्य में पुनरावृत्ति भी ना हो और सबके ऊपर बोझ भी बराबर बराबर विभाजित हो जाए, किसी को ऐसा ना लगे कि मेरे ऊपर ज़्यादा बोझ है काम करने का। तो संगठन प्रक्रिया का पहला स्टेप, कार्य की पहचान, कार्य का विभाजन। कार्य की पहचान में क्या क्या काम करना है और विभाजन में ऐसे विभाजन करो कि कोई काम रिपीट ना हो, कोई काम छूटे ना और सब पर बोझ विभाजित हो जाए। नंबर टू, संगठन प्रक्रिया का दूसरा चरण। अभी आपने कार्य की पहचान करी है, अब दूसरा काम है उसको अलग-अलग विभागों में बांटना। अब कार्यों को अलग-अलग विभागों में कैसे बांटा जाएगा? जो एक जैसे नेचर के कार्य हैं, समान प्रकृति के जो कार्य हैं, उनका एक समूह बनाया जाता है, उनकी ग्रुपिंग की जाती है। फॉर एग्जाम्पल, हमने लाइब्रेरी क्लीनिंग वाला पार्ट हमने वहाँ डिस्कस किया कि ये हमें कार्य करना है। तो अगर हम सफाई की बात कर रहे हैं तो सफाई दो तरह की, बुक्स की सफाई, अलमारी की सफाई, लाइब्रेरी की सफाई। तो एक जैसी प्रकृति के कार्यों को हम सफाई की कैटेगरी में रख सकते हैं। अगर हम उनको अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं, अलग-अलग विभागों में डिवाइड कर देते हैं और उस काम को किसी विशिष्ट व्यक्ति को सौंप देते हैं, तो ऐसा करने से हमें विशिष्टीकरण का लाभ मिलता है। अब किसी भी चीज़ में सौंपने के लिए हम क्या कर सकते हैं, अलग-अलग क्षेत्रों के आधार पर। क्षेत्रों के आधार पर का मतलब क्या है, यानी कि संगठन की बात अब हम कर रहे हैं, तो संगठन में विभागीकरण कैसे किया जा सकता है, अलग-अलग क्षेत्रों के आधार पर। क्षेत्रों का मतलब नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ, या फिर उत्पादों के आधार पर। अगर हम एक से ज़्यादा प्रोडक्ट बना रहे हैं तो हम इस प्रोडक्ट के लिए इस व्यक्ति को अपॉइंट कर दिया, दूसरे प्रोडक्ट के लिए दूसरे व्यक्ति को अपॉइंट कर दिया, इस तरीके से भी हम अलग-अलग विभागों का निर्माण कर सकते हैं। तो संगठन प्रक्रिया के दो चरण पढ़े हमने। सबसे पहला कार्य की पहचान, दूसरा उसका विभागीकरण करना। और विभागीकरण कैसे करना है, समान प्रकृति के कार्यों को एक साथ समूहित करना है। इससे हमें क्या लाभ मिलता है, विशिष्टीकरण का लाभ मिलता है। और विभागीकरण किन किन आधारों पर हो सकता है, मुख्य रूप से दो आधारों पर, क्षेत्रों के आधारों पर या उत्पाद के आधार पर। कई बार हम इसे कार्य के आधार पर भी बोलते हैं, कार्य के आधार पर या उत्पाद के आधार पर। संगठन प्रक्रिया का तीसरा पॉइंट, कर्तव्यों का निर्धारण करना। हम अलग-अलग व्यक्तियों को वो काम सौंप रहे हैं या डिपार्टमेंट्स बना रहे हैं, अब हम ये बताते हैं कि ये काम किस व्यक्ति को दिया जाना है। तो हर विभाग को किसी भी विशेष व्यक्ति को सौंपना, और कैसे सौंपना, उस व्यक्ति को उसकी निपुणता, क्षमता और योग्यता के आधार पर काम सौंपे जाते हैं। यानी कि हमने पहले काम को पहचाना, उसको समान प्रकृति के कार्यों को एक साथ क्लब किया, एक जगह रखा, और फिर उस काम को उस व्यक्ति को सौंपा जो कि उस काम को करने में निपुण है, योग्य है और कुशल है। तो संगठन प्रक्रिया के तीन चरण पढ़े हमने। सबसे पहला कार्य की पहचान तथा विभाजन, पहचान कर लेना, विभागीकरण कैसे, समान प्रकृति के आधार पर, और फिर कर्तव्यों का निर्धारण करना, कौन से व्यक्ति को सौंपना, व्यक्ति को उसकी निपुणता, क्षमता और योग्यता के आधार पर सौंपना। नाउ संगठन प्रक्रिया का चौथा और आखिरी चरण, रिपोर्टिंग संबंध स्थापित करना। देखिए, रिपोर्टिंग संबंध स्थापित करने का मतलब क्या होता है? किसी को काम सौंप के खाली नहीं बैठ जाना, उसको काम सौंप के उसको ये भी बताने कि जब तुम्हारा काम फिनिश हो जाएगा ना तो ये तुम्हारे बॉस हैं जिनको तुम्हें बताना है कि हाँ बॉस मेरा काम फिनिश हो गया है, या नहीं बॉस मेरा काम फिनिश नहीं हुआ है, मुझे यहाँ प्रॉब्लम आ रही है, या फिर ये रिसोर्सेज की मुझे आवश्यकता है। तो आपको किसको रिपोर्ट करना है, यानी कि आप किसके अधीन काम कर रहे हैं या फिर आपके बॉस कौन है। तो रिपोर्टिंग संबंध स्थापित करने का मतलब क्या है कि केवल कार्य सौंपना ही पर्याप्त नहीं है, प्रत्येक कर्मचारी को पता होना चाहिए कि उसे किसके आदेश, किससे आदेश प्राप्त करने हैं और वो किसके प्रति जवाबदेह, यानी कि उसका बॉस कौन है उसको मालूम होना चाहिए। तो संगठन प्रक्रिया के चार चरण कौन-कौन से, फटाफट रिवाइज करते हैं। नंबर वन, कार्य की पहचान करना और उसका विभाजन करना, क्या करना है और उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटना। फिर विभाजन करने के बाद में उसका विभागीकरण करना, विभागीकरण में क्या करा, एक जैसी प्रकृति के कार्यों को एक साथ रखा। फिर कर्तव्यों का निर्धारण, किसी व्यक्ति को सौंपना किस आधार पर, उसकी योग्यता, निपुणता और क्षमता के आधार पर। और लास्ट में रिपोर्टिंग संबंध स्थापित करना, यानी कि बॉस कौन है, मेरा बॉस कौन है, मुझे किसको रिपोर्ट करना है, ये व्यक्ति को मालूम होना चाहिए। क्लियर है? वीडियो को पॉज करो, देखो कितने पॉइंट्स आपको याद हो गए हैं। नेक्स्ट क्लास में।